हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त निशांत और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Defence Tutor में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको NDA complete course of chemistry के लेक्चर नंबर 64 को बताएंगे और आज का हमारा टॉपिक होगा Periodic Properties और ये आपका PERIODIC CLASSIFICATION Of ELEMENTS का ये लास्ट टॉपिक है। इसके बाद हम इसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और साथ ही साथ कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को बताएंगे। तो कृपया वीडियो को पूरा देखिएगा और आगे आने वाले वीडियो को भी वॉच कीजिएगा। और दोस्तों आपको बता दें कि ये टॉपिक, ये जो टॉपिक है आपको हम बता रहे हैं, ये जो चैप्टर है जो आपको हम बता रहे हैं, इससे लगभग जितने सारे कंसेप्ट्स आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन सभी कंसेप्ट्स को हमने कवर कर चुका हूं और ये आपका लास्ट कंसेप्ट है और ये भी कंसेप्ट बहुत इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है। आप इसको पढ़िए, पूरा देखिए और यहाँ से कुछ सीखिए। और आपसे रिक्वेस्ट है कि दोस्तों जो भी बच्चे हमारे वीडियो से कुछ सीखते हैं तो प्लीज़ हमें like and subscribe कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है तो बच्चे प्लीज़ सपोर्ट कीजिए कि हमें भी, मेरा भी मनोबल बढ़े और हम भी आपके लिए अच्छी वीडियो ला सकें। आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है तो प्लीज़ ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा, like and subscribe जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बता दें आपको कि इस वीडियो में हम दो टॉपिक को कवर करेंगे। एक टॉपिक होगा हमारा electron affinity और दूसरा टॉपिक होगा हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। Electron affinity क्या होते हैं, इसके डेफिनेशंस क्या होते हैं, इन सभी को पढ़ेंगे। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के क्या डेफिनेशन होते हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के कुछ ऑर्डर्स को भी समझेंगे। तो चलिए दोस्तों हम अपने फर्स्ट टॉपिक electron affinity को पढ़ते हैं, जिसके, जिसे हम ई ए के नाम से भी जानते हैं, electron affinity जिसको हम ई ए भी कहते हैं, ठीक है। तो देखिए electron affinity basically, electron affinity basically होता क्या है कि देखिए electron affinity को हम डिफाइन करते हैं, it is a energy release when an extra electron is added to an isolated gaseous atom. यानी अगर किसी भी single atom, singly ionised atom पे अगर आप, या फिर कहें किसी भी सिंगल गैसियस एटम पे, सिंगल गैसियस एटम पे, सिंगली आयोनाइज्ड नहीं कह सकते, सिंग-, सिंगल गैसियस एटम पे आप किसी भी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन को, कोई भी एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन को अगर ऐड करते हैं, ठीक है, मान लेते हैं ये क्या है, कुछ एटम है, सीधा मानते हैं क्या है, किसी भी एटम एलिमेंट का, इसमें क्या करते हैं, अगर आप किसी भी एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन को क्या करते हैं, ऐड करते हैं, और ये एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन ऐड करने पे जो आपको अमाउंट ऑफ एनर्जी, एनर्जी क्या होता है, एनर्जी रिलीज, जो अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होता है, और इसी एनर्जी को क्या कहते हैं हम, electron affinity कहते हैं, ठीक है। बस आपको समझ में आ गया होगा एक छोटे से डायग्राम से कि किसी भी एटम पे आप अगर कोई भी एक्स्ट्रा एक इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करते हैं तो वो इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करने के दौरान जो एनर्जी रिलीज होता है और उस एनर्जी को हम क्या कहते हैं, आपको electron affinity कहते हैं। देखिए बेसिकली आपको दो चीज़ यहाँ पे ध्यान रखना है, आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि अगर आप इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करते हैं, if you have to adding the electron, अगर आप if you will adding the electron, अगर आप किसी इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करते हैं, ठीक है, then some amount of energy is release, ठीक है। अगर आप किसी इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करते हैं तो then some amount of energy is release, okay. लेकिन if we, if you will removing an electron from any atom, अगर किसी भी एटम से अगर आप इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करते हैं, इफ किसी भी एटम से आप इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, एनर्जी आपको देना पड़ता है, देना पड़ता है, देना पड़ता है, वहाँ पे एनर्जी रिक्वायर्ड होता है, ठीक है, वहाँ पे एनर्जी रिक्वायर्ड होता है। लेकिन अगर आप किसी भी इलेक्ट्रॉन्स एटम्स में अगर आप इलेक्ट्रॉन्स को ऐड करते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, एनर्जी रिलीज होता है, और किसी भी एटम से आप इलेक्ट्रॉन्स को रिमूव करते हैं तो वहाँ एनर्जी देना पड़ता है, या तो कहें आपको क्या होता है, रिलीज होता है, ठीक है, रिलीज नहीं कर सकते, वहाँ पे क्या करता है, रिक्वायर्ड होता है, ठीक है, रिक्वायर्ड होता है, यानी वहाँ पे हमें देना पड़ता है, ठीक है। तो इस पॉइंट को ध्यान में रखिए, ये बहुत ही आपका बेसिकल बेसिक पॉइंट है जो कि आपको डिफिनीशंस में आपको क्या करता है, मदद करता है। जैसे आपके electron affinity के डिफिनीशन हो गए, आपके आयनाइजेशन पोटेंशियल के डिफिनीशन हो गए, इन सभी के आप डिफिनीशन में ये मदद करता है और आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है, अगर बढ़िया क्वेश्चंस बना तो। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कि it is a major tendency of anion formation. आपके जो electron affinity होते हैं, अगर दोस्तों आपको वीडियो फास्ट लग रहा हो तो इसे आप स्लो करके देख सकते हैं, अगर आपको सही लग रहा है तो ठीक है, वीडियो को वॉच कीजिए। देखिए आपको क्या करना है, इस सॉरी आपको क्या करना है, आपको सिर्फ सुनना है और आपको समझते चलना है। अगर आपको नोट्स करना है तो नोट्स भी नोट भी करते चलिए कॉपी में, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा कि it is a major tendency of, इसे थोड़ा रिमूव कर देते हैं, थोड़ा जगह मिल जाएगा हमें। It is a major tendency of anion formation. ये हमें एनायन फॉर्मेशन का हमें टेंडेंसी बताता है कि कोई भी एलिमेंट कितना एनायन फॉर्म कर सकता है, ठीक है। तो देखिए आपको बता दें कि कैसे बताता है हमें कि कोई भी एटम कितना एनायन फॉर्म करेगा या फिर कोई भी एलिमेंट एनायन फॉर्म कर सकता है कि नहीं, जल्दी कर सकता है नहीं कि लेट से करेगा। देखिए अगर कोई भी एलिमेंट मानते हैं, अगर हम कोई भी एलिमेंट है और ये एनायन को फॉर्म करता है तो एनायन फॉर्म कहने का मतलब सिंपली निगेटिव आयन को फॉर्म करना, किसी भी निगेटिव आयन को फॉर्म करना ही एनायन होता है। तो कोई भी एटम जितना ज़्यादा अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को अगर गेन करेगा, कोई भी एटम जितना ज़्यादा amount of amount of electrons को अगर गेन करता है वो, तो उतना ही ज़्यादा उसका चांस होता है किसका, आपके एनायन फॉर्म करने का। क्या होता है, एनायन फॉर्म करने का, ई माइनस को फॉर्म करने का, ठीक है। तो यहाँ से आपको समझे कि जिसका ज़्यादा electron affinity होगा, जिसका ज़्यादा electron affinity होगा तो वो उतना ही ज़्यादा अमाउंट ऑफ क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, अपने में ऐड करवाएगा। और जितना ज़्यादा अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को वो अगर ऐड करवाएगा उतना ही ज़्यादा क्या करेगा, वो आपका एनर्जी रिलीज करेगा और उसका electron affinity उतना ही ज़्यादा होगा, ठीक है। और उसी से आपको पता चलेगा कि हाँ वो क्या है, बहुत ज़्यादा एनायन फॉर्मेशन करता है, ठीक है। और जिसका electron affinity कम होगा वो क्या होगा, ज़्यादा अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को ऐड नहीं करवाएगा, तो इलेक्ट्रॉन्स अगर ऐड होगा ही नहीं तो निगेटिव चार्ज आएगा ही नहीं, और निगेटिव चार्ज नहीं आएगा तो एनायन फॉर्मेशन कम होगा, ठीक है। तो ये पॉइंट का मतलब यही था। तो इस पॉइंट को भी आप अच्छे से याद कर सकते हैं, आपके रीजन भी हम हमने आपको बताया, तो उसे भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा कि electron affinity increases in period. इस पॉइंट को याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। electron affinity जो होता है वो आपका पीरियड्स में, पीरियड्स कहने का मतलब आपके हॉरिजॉन्टल रोज में क्या होते हैं, लेफ्ट टू राइट जाते समय, लेफ्ट टू क्या होता है, लेफ्ट टू राइट जाते समय बताइए क्या होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है लेफ्ट टू राइट जाते समय आपका क्या होता है, इंक्रीज करता है। क्या होता है, बढ़ता है, लेफ्ट टू राइट जाते समय बढ़ता है। लेकिन अगर वहीं पे बात करें, अगर आपकी, अगर वो टॉप टू बॉटम जाए, ठीक है, यानी ग्रुप्स में क्या होता है, ग्रुप्स में अगर टॉप टू बॉटम जाए तो उनका क्या होता है, टॉप टू बॉटम, तो उनका जो आपका electron affinity होता है वो क्या होता है, डिक्रीज कर जाता है, electron affinity डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो इस पॉइंट को आप याद रखिए कि टॉप टू बॉटम जाने समय क्या होता है, उनका electron affinity डिक्रीज कर जाता है और लेफ्ट टू राइट जाने में आपका electron affinity इंक्रीज कर जाता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, हम अगर बताएं आपको पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन से इस थर्ड पॉइंट को, तो ये हमारा पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन हमें बताता है कि अगर हम लेफ्ट टू राइट जा रहे हैं तो हमारा electron affinity इंक्रीज कर रहा है। अगर हम आपको टॉप टू बॉटम, देखिए यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होगा, यहाँ पे भी इंक्रीज लिखा हुआ है, लेकिन क्या कैसे इंक्रीज लिखा हुआ है, ये आपका बॉटम टू टॉप जा रहा है, ठीक है। अगर आपको बता दें कि टॉप टू बॉटम यहाँ पे लिखा हुआ है, टॉप टू बॉटम, अगर टॉप टू बॉटम जाए, ऊपर से नीचे जाए, तो वो क्या करेगा, अगर डिक्रीज करेगा तो आपका स्वाभाविक है कि अगर नीचे से ऊपर जाए तो वो क्या होगा, इंक्रीज ही करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको नीचे से ऊपर जा रहा है, बॉटम टू टॉप जा रहा है, लेकिन आपको हम टॉप टू बॉटम बताए हैं तो आप कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, ठीक है। तो आपका लेफ्ट टू राइट क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, टॉप टू बॉटम आपका क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, ठीक है। ओके, समझ में आ गया होगा आपको। तो चलिए next question, sorry next topic की ओर। नेक्स्ट टॉपिक हमारा electron affinity है, इसी के कुछ और पॉइंट्स हैं। तो चलिए ये क्या है हमारा पॉइंट्स में कहा जा रहा है, पहला पॉइंट्स में कि ये क्या है, electron affinity of zero groups element is extremely low. अब क्यों, अब जीरो ग्रुप वाले एलिमेंट्स के electron affinity एक्सट्रीमली लो क्यों होते हैं, तो चलिए इस पॉइंट्स को हम समझते हैं। बेसिकली आपको इस पॉइंट्स को याद करना है, लेकिन हम आपको रीजन इसके लिए बताते हैं हमेशा ताकि आपको रटना ना पड़े। अब देखिए electron affinity यही जीरो, जीरो वाले पॉइंट्स जो आपके जीरो ग्रुप वाले जो एलिमेंट होते हैं वो यही होते हैं। क्या होते हैं, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ठीक है। और इसे हम क्या कहते हैं, नोबेल गैस भी कहते हैं। क्या कहते हैं, नोबेल गैस, ठीक है, नोबेल गैस। तो चलिए आपको बता दें कि नोबेल गैस जो होते हैं क्या होते हैं, इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होते हैं, ये स्टेबल होते हैं, इनके स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, ठीक है। नोबेल गैसेस के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन स्टेबल होते हैं क्योंकि उनके आउटर मोस्ट सेल पे एट इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर लिखने आता होगा, हम इसको समझाए भी हुए हैं तो आपको वहाँ पे दिखा होगा। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का हमने अलग से एक टॉपिक बनाया है, वहाँ से आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को देख सकते हैं। तो वहाँ पे हमने बताया है कि इसके जो नोबेल गैसेज जो होते हैं उसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होते हैं, स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होते हैं, जिसके कारण क्या होता है, ना ही वो इलेक्ट्रॉन्स लेना चाहते हैं और ना ही इलेक्ट्रॉन्स वो देना चाहते हैं। तो ना लेना चाहते हैं ना देना चाहते हैं, तो उनका क्या होगा, हमेशा क्या होगा आपका, यहाँ पे आपको electron affinity की बात करें तो electron affinity में इलेक्ट्रॉन्स को क्या करते हैं, हम लेते हैं, गेन करते हैं। तो आपको बता दें कि आपके जो नोबेल गैसेस एलिमेंट है वो क्या करते हैं, नहीं लेना चाहते हैं नहीं देना चाहते हैं, तो आपको लेना भी नहीं चाहेंगे तो क्या होगा, उनका एक्सट्रीमली लो होगा electron affinity, ठीक है, क्योंकि उनके पास पहले से ही इतना फुलफिल इलेक्ट्रॉन्स है, वो खुद से स्टेबल है, तो वो न, वो न लेना न देना कुछ नहीं चाहते हैं, ठीक है, जैसे अपने स्टेट में है उस स्टेट में रहना चाहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा कि fluorine has less electronegative, electronegativity, sorry electron affinity. Fluorine का जो होता है लेस electron affinity होता है क्लोरीन के कंपेयर में।
क्यों? क्योंकि जो आपके फ्लोरीन होते हैं उनका साइज स्मॉल होता है और जिसके कारण क्या होता है, मोर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उनमें प्रेजेंट होता है और जिसके कारण क्या होता है, उनका इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन बढ़ जाता है, ठीक है। तो आपको सिंपली इस पॉइंट में क्या समझना है, इस, इस पॉइंट में आपको यही समझना है कि फ्लोरीन जो होते हैं, आपको ये आपके ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसे पूछते हैं हमेशा कि फ्लोरीन जो होता है उसका electron affinity क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है, सॉरी कम होता है किसके, क्लोरीन से। देखिए आपको ऑर्डर अगर हम बता दें, इसका रीजन अभी हम आपको समझाएंगे, तो पहले हम आपको ऑर्डर समझा दें कि क्या इसमें आपको कैसे याद रखना है। देखिए आपको बता दें, देखिए फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ठीक है। देखिए ऑर्डर ऐसे ऐसे होना चाहिए था, ऐसे ऐसे ऑर्डर होना चाहिए, लेकिन क्या होता है ऑर्डर थोड़ा सा क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, थोड़ा सा क्या होता है ऑर्डर चेंज हो जाता है। और चेंज होने के बाद कैसा हो जाता है, क्लोरीन का बढ़ जाता है किससे, फ्लोरीन से, फिर ब्रोमीन से, फिर आयोडीन से, ठीक है। और इसी पॉइंट को यहाँ पे लिखा गया हुआ है, तो हम इसका करने वाले हैं, इस पॉइंट को आपको याद रखना है। और चलिए आपको रीजन बताते हैं कि ये जो आपका है फ्लोरीन, क्लोरीन जो है इसका क्यों ज़्यादा है फ्लोरीन से। तो देखिए फ्लोरीन का क्या होता है, फ्लोरीन का जो साइज होता है, फ्लोरीन का जो साइज होता है वो क्या होता है, स्मॉल होता है, ठीक है। फ्लोरीन का साइज स्मॉल होता है, तो छोटा साइज होगा तो उसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे वो क्या होंगे, एकदम आपस में प्रेजेंट होंगे। जो छोटा साइज होता है, मान लेते हैं अगर फ्लो-, फ्लोरीन का साइज अगर छोटा है, आपको पता है कि फ्लोरीन का साइज छोटा है, तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे वो क्या होंगे, एकदम आपस में क्या होंगे, क्लोज होंगे। और आपस में अगर क्लोज होंगे तो उनके बीच क्या होगा, एक इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन होगा। क्या होगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्सन होगा, जिसके कारण क्या होगा, कोई एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन अगर ऐड भी करते हैं हम, अगर कोई एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन आपको electron affinity में तो हम सीधे सिंपली समझे तो इलेक्ट्रॉन्स को हम ऐड ही तो करते हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स अगर एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स को अगर हम ऐड करते हैं तो वो इलेक्ट्रॉन्स को एक्सेप्ट नहीं करना चाहेगा। क्यों नहीं करना चाहेगा, क्योंकि उनके बीच में इतना ज़्यादा रिपल्सन है कि वो चाहेगा उसको, उसको रिपेल कर दे, क्या करे, उसको रिपेल कर दे, एक्सेप्ट नहीं करे। तो इसके कारण क्या होता है, उसका electron affinity आपका फ्लोरीन का घट जाता है, ठीक है। तो यही बस आपको याद करना है कि फ्लोरीन क्लोरीन का ज़्यादा हो जाता है आपके फ्लोरीन से। आपको रीजन जल्दी नहीं पूछेगा, लेकिन आपको कंसेप्ट याद रहेगा, रीजन याद रहेगा तो आपको याद करने में भी सुविधा होगा, ठीक है। तो इस पॉइंट को याद कीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये order of electron affinity of halogens, halogens का electron affinity क्या होता है, सबसे ज़्यादा क्लोरीन का, फिर फ्लोरीन का, फिर ब्रोमीन का, फिर आयोडीन का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। It is a tendency electronegativity. अब हम क्या करने वाले हैं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को समझेंगे, ठीक है। किसको समझेंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को, ठीक है। देखिए आपको बता दें कि electron affinity और इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बेसिकली दोनों सेम ही है। अगर सेम ही है तो फिर डिफिनीशन अलग अलग क्यों दिया गया? तो देखिए इसका देने का रीजन क्या है कि ये जो आपका electron affinity होता है वो किसी भी इलेक्ट्रॉन्स को अपने में ऐड करता है या फिर किसी भी इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करता है, लेकिन आपका जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो ओनली शेयर पेयर इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करता है, यानी वो आपके इलेक्ट्रॉन्स जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर चुके हैं, ठीक है। तो ये आपका मेजर डिफरेंस है, इस पॉइंट को आप याद रखिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपके क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन निगेटिविटी और electron affinity में क्या डिफरेंस है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में क्या डिफरेंस है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी electron affinity किसी भी एटम्स को अट्रैक्ट करता है, ऐड करता है अपने में, लेकिन आपके जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होते हैं वो क्या करते हैं, शेयर्ड पेयर इलेक्ट्रॉन्स को क्या करता है, अट्रैक्ट करता है अपने तरफ। यानी आपको ये इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब इलेक्ट्रॉन लविंग, जो इलेक्ट्रॉन से प्यार करे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन लविंग होता है। अगर इसका डेफिनेशन अगर आपको समझाए इंग्लिश में थोड़ा, मतलब आपको प्रॉपर बुक के भाषा में। तो देखिए it is the tendency of atom, यह टेंडेंसी होता है किसी भी एटम्स का to attract shared pair of electron towards itself, यानी किसी भी शेयर्ड पेयर, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ अट्रैक्ट करने का। शेयर पेयर करने का मतलब क्या होता है बताइए, जो बॉन्डिंग में, जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करे, सी, ठीक है, पार्टिसिपेट करे, जो बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट करे सिर्फ उसी इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेगा, वो अट्रैक्ट करता है, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा। जैसे आपका एच टू जैसे हाइड्रोजन होता है, जैसे हाइड्रोजन होता है, ये, ये इसका इलेक्ट्रॉन जो हो गया बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर गया, ये दोनों इलेक्ट्रॉन्स बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट किए, तो इसी दो, इसी टाइप के जितने भी आपके एलिमेंट्स होंगे, जितने भी कंपाउंड्स बनेंगे, तो उस, उसके जो भी शेयर पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जिस भी एलिमेंट्स के, मान लेते हैं हाइड्रोजन यहाँ एलिमेंट है, इस हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन क्या आ गया हुआ है, शेयर किया हुआ है, शेयर्ड है, इसके साथ बॉन्डिंग में है, तो इस, इस इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, वो अट्रैक्ट करेगा, और उस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहेंगे। अगर मान लेते हैं हाइड्रोजन के पास तो वैसे एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, अगर मान लेते हैं हाइड्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन होता, मान लेते हैं अगर हाइड्रोजन के पास दो इलेक्ट्रॉन होता तो एक इलेक्ट्रॉन तो इसका बॉन्डिंग में पार्टिसिपेट कर गया, लेकिन ये इलेक्ट्रॉन से बचा, तो इससे क्या करेगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी आपको अट्रैक्ट नहीं करेगा। क्या करेगा, इसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अट्रैक्ट नहीं करेगा। क्यों अट्रैक्ट नहीं करेगा, क्योंकि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में क्या होता है, only share pair of electrons का अट्रैक्शन होता है, ठीक है। चलिए आपको बेसिकली जो डिफरेंस थे वो आपको समझाना था, आपका यही आपको आपके जो सिलेबस में है यही बेसिकली एक डिफरेंस है, वो आपको समझना था, जिसे हमने समझा दिया। और आपको अगर हम कुछ पॉइंट्स बताएं, क्या पॉइंट्स बताने वाले हैं कि डिक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ये कुछ डिक्रीजिंग ऑर्डर है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के, ये डिक्रीजिंग ऑर्डर को क्या कीजिए आप सिंपली याद कर लीजिए, आपके एग्जाम में हो सकता है इससे पूछ दिया जाए, ठीक है। अब कैसे याद करना है देखिए, आपको फ्लोरीन ऑक्सीजन है, क्लोरीन और नाइट्रोजन का लगभग लगभग सेम होता है, ठीक है। फ्लोरीन का, फिर ऑक्सीजन का, फिर क्लोरीन नाइट्रोजन का लगभग सेम होता है, फिर ब्रोमीन, फिर क्लोरीन और आयोडीन का सेम होता है, फिर हाइड्रोजन का, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा आपका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होता है वो होता है फ्लोरीन का, वो कितना होता है, फोर होता है, क्या होता है, चार होता है। आपको याद करते चलिए, ऑक्सीजन का कितना होता है, थ्री पॉइंट फाइव होता है, क्लोरीन और नाइट्रोजन का थ्री होता है, ब्रोमीन का टू पॉइंट एट होता है, क्लोरीन और आयोडीन का टू पॉइंट फाइव होता है, हाइड्रोजन का टू पॉइंट वन होता है। और ये आपको तभी याद होगा जब आप इसको आप बार बार रिपीट करते चलिएगा, ठीक है, बार बार इसको याद कीजिएगा, ठीक है। आपको एक छोटा सा आपको यहाँ पे बता दें, एक थोड़ा सा कह सकते हैं ट्रिक की तरह, तो आप याद कीजिए एफ से ऑर्डर कैसे याद रखिएगा, फाइनेंशियल एफ से फाइनेंशियल ऑफिसर, आपको नंदू क्लिंटन, यानी नंदू क्लिंटन या एक ही साथ रख सकते हैं, नंदू क्लिंटन, आप नंदू को आगे रखिए, क्लिंटन को बाद में रखिए, या फिर दोनों का तो सेम ही होता है। फाइनेंशियल ऑफिसर नंदू क्लिंटन, ठीक है। आप इतना पॉइंट को याद रखिए, ये तीन तो आपको याद हो गया, फाइनेंशियल ऑफिसर नंदू क्लिंटन। आप इस तरह ऑर्डर आगे भी याद रख सकते हैं, ठीक है। अपने से और कुछ बना लीजिए, हम्म, आप कुछ बता सकते हैं, B C I A I H, B C I H, ठीक है, जैसे आपको कुछ भी बना सकते हैं, जैसे अभी हमसे नहीं बन पा रहा है उतना, तो आपको बस हम स्टार्टिंग के कुछ पॉइंट बताएं आपको। फाइनेंशियल ऑफिसर नंदू क्लिंटन आप याद रखिए, और आगे B C, B C L I H ऐसे करके कुछ भी याद रख सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या करना है आपको, इस तरह से आपको याद रखना है। तो ये आपके इंपॉर्टेंट्स हैं, ये जो है आपके जो ऑर्डर दिए हुए हैं ये इंपॉर्टेंट ऑर्डर हैं, तो आप इसे ध्यान में रखिए।
तो चलिए यहाँ तक आपका पूरा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी और electron affinity को हमने समझा दिया। तो बताइएगा दोस्तों वीडियो लेक्चर आपको कैसा लगा और यहाँ से कुछ अगर सीखे कि आप नहीं सीखे, अगर कुछ भी सीखते हैं दोस्तों तो प्लीज़ like एंड subscribe जरूर कीजिएगा, हमें सपोर्ट कीजिए। हम भी आपके लिए इतने सारे हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं और प्लीज़ हमें बहुत सारे बच्चों की और भी सपोर्ट की ज़रूरत है, तो प्लीज़ हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे अच्छी वीडियो के साथ। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। तब तक के लिए बाय बाय।